हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं प्लेसमेंट सीरीज़। तो अगर ग्रेजुएशन आपका कंप्लीट हो गया है या फिर आप ग्रेजुएशन कर रहे हैं तो ग्रेजुएशन के बाद सबसे पहले आपको ज़रूरत होती है आपके प्लेसमेंट की, आपके लिए जॉब की। तो यहाँ पे प्लेसमेंट सीरीज आप कई लोगों की रिक्वेस्ट आई थी इस प्लेसमेंट सीरीज को शुरू करने के लिए, इसलिए मैं इस प्लेसमेंट सीरीज को स्टार्ट कर रहा हूँ। और बेसिकली अगर आप आईटी और सीएस बैकग्राउंड में आईटी इंडस्ट्री में अपना करियर बनाना चाहते हैं तो ये प्लेसमेंट सीरीज आपके लिए परफेक्ट प्लेस है, जहाँ पे आप पूरा का पूरा प्लेसमेंट से रिलेटेड सारा मटेरियल आपको यहाँ पे मिलेगा, सारी गाइडेंस आपको मिलेगी। एक एक करके मैं सारे के सारे टॉपिक्स और सारे के सारे क्वेश्चंस, इंटरव्यू एक्सपीरियंसेस के साथ साथ सब कुछ आपको यहाँ पे आपकी जो हिंदी लैंग्वेज है, हिंदी प्लस इंग्लिश, उसमें आपको यहाँ पे गाइड करूँगा। तो काफ़ी लोगों का यहाँ पे रिक्वेस्ट आई थी कि जो आईटी फील्ड में, आईटी इंडस्ट्री में करियर बनाने के लिए इंग्लिश में तो बहुत सारा कंटेंट है, बट हिंदी में बहुत कम ही कंटेंट है। तो यहाँ पे शुरू से लेके लास्ट तक आपको जो कंटेंट है वो बिल्कुल यहाँ पे इस चैनल पे मिलने वाला है। तो अगर आपने अभी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब कर लीजिए। और हम लोग यहाँ पे प्लेसमेंट की आज जो हमारा फर्स्ट लेक्चर है, जहाँ पे मैं आपको बताऊंगा कि फिर प्लेसमेंट के लिए आईटी और सीएस बैकग्राउंड से, या अगर आप नॉन आईटी और सीएस बैकग्राउंड से हैं तब भी आप आईटी में अपना करियर बना सकते हैं बहुत ही आसानी से, और बहुत ही ज़्यादा ग्रोथ के चांस है यहाँ पर, बहुत ही ज़्यादा आपको ग्रोथ के चांसेस मिलते हैं आईटी सीएस में। और अभी आईटी सीएस जो इंडस्ट्री है बिल्कुल बूम पे जा रही है, तो यहाँ पे आप आसानी से अपना करियर स्टार्ट कर सकते हैं। अगर आप C S I T background से हैं तो ये आपके लिए बहुत आसान होगा, लेकिन अगर I T C S background से नहीं है तब भी मैं यहाँ पे बिल्कुल जीरो लेवल से स्टार्ट करूंगा, सो दैट अगर आप आईटी बैकग्राउंड से हैं या फिर नॉन आईटी बैकग्राउंड से हैं तब भी आप इसको आसानी से कवर कर पाएँ। तो प्लेसमेंट में बेसिकली जो सबसे ज़रूरी चीज़ें होती हैं, चार चीज़ें होती हैं जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। सबसे पहले आपको कोडिंग आनी चाहिए। कोडिंग यानी कि कोई भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज आपको आनी चाहिए। आपको जो भी आपके थॉट्स हैं उनको आप प्रोग्राम में कन्वर्ट कर पाएँ, जो भी प्रॉब्लम है उसको, उसका सॉल्यूशन को आप कंप्यूटर को समझा पाएँ, तो वहाँ पे उस प्रोग्रामिंग लैंग्वेज आपको आनी चाहिए। तो अगर आपको ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग आती है, we will start from zero, यानी कि हम लोग प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में भी आपको एक्सप्लेन करेंगे, बट अगर आपको बेसिक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज की नॉलेज है तो ये बहुत ही अच्छी बात है। अगर नहीं है तो आप बेसिक प्रोग्रामिंग की नॉलेज किसी भी बुक को पढ़ के ले सकते हैं। बट हम लोग यहाँ पे स्टार्ट करेंगे बिल्कुल स्क्रैच से, बेसिक प्रोग्राम आपको बनाना बताएंगे। लेकिन चूंकि ये प्रोग्रामिंग सीखने में ही काफ़ी टाइम निकल जाता है, इसलिए मैं सजेस्ट करूंगा कि इस सीरीज़ को शुरू करने से पहले आप बेसिक प्रोग्रामिंग सीख लें। Basic programming in the sense normal छोटे छोटे प्रोग्राम बनाना, जैसे आपको प्रोग्रामिंग का सिंटैक्स आना चाहिए किसी एक पर्टिकुलर लैंग्वेज का, और आपको लूप्स का यूज करना, इफ एल्स का यूज करना, कंट्रोल स्टेटमेंट का यूज करना, ऑपरेटर्स का यूज करना, ये सारी चीज़ें बेसिक चीज़ें आपको आनी चाहिए। तो अगर आपको नहीं आती हैं तो आप कहीं से भी सर्च करके Tutorials यूट्यूब पर तमाम मिल जाएंगे, या फिर मेरे ही चैनल पे आपको Tutorials मिल जाएंगे। अदरवाइज आपको मैं एक यहाँ पे आप प्रोग्रामिंग सॉल्यूशन सर्च करेंगे गूगल प्ले स्टोर पे तो आपको ये ऐप मिल जाएगा प्रोग्रामिंग सॉल्यूशन। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे सी और सी प्लस प्लस बेसिकली है, तो आप सी प्लस प्लस, जावा, किसी भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को देख सकते हैं, तो आपको यहाँ पे बेसिक प्रोग्राम्स मिल जाएंगे। तो आप ये बेसिक प्रोग्रामिंग कवर कर लेंगे, उसके बाद सारा का सारा कॉन्सेप्ट हम यहाँ पे आपको इस सीरीज में बताने वाले हैं। और आप यहाँ पे जब देखेंगे ये लास्ट में जो बटन है जॉब एंड प्लेसमेंट, तो यहाँ पे आपको इंटरव्यू एक्सपीरियंस और इंटरव्यू से रिलेटेड मटेरियल मिल जाएगा, जो कि हम इस सीरीज में भी आपको एक्सप्लेन करेंगे और इस सीरीज में भी देंगे। और यहाँ पे जो अभी मटेरियल है वो धीरे-धीरे अपडेट भी हम करेंगे अपनी सीरीज में। तो यहाँ पे अभी बहुत ही बेसिक मटेरियल पड़ा हुआ है, लेकिन इन फ्यूचर यहाँ पे हम लोग मटेरियल भी आपको प्रोवाइड करने वाले हैं। तो यहाँ पे आपको चार चीज़ें आनी चाहिए प्लेसमेंट के लिए। अगर आपको ये चार चीज़ें आ जाती हैं, जो कि आपको मुश्किल से पाँच से छः महीने में आप अपने आप को इतना तैयार कर सकते हैं कि आराम से आप अच्छे खासे पैकेज पे आप जॉब कर सकते हैं, लाखों रुपए महीने का आप कमा सकते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले है कोडिंग। कोडिंग में आपको कोई भी एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज पे अच्छी कमांड होनी चाहिए। अच्छी कमांड का मतलब है कि आप कोई भी जो आप जो भी आप सोच रहे हैं, जो सॉल्यूशन सोच रहे हैं किसी प्रॉब्लम का, उसको आप प्रोग्राम में कन्वर्ट कर पाए, कंप्यूटर लैंग्वेज में कन्वर्ट कर पाए। सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होता है, सबसे ज़रूरी पार्ट होता है किसी भी चीज़ में प्लेसमेंट के लिए। अच्छी कंपनी में अगर आप प्रोडक्ट बेस में कंपनी में जा रहे हैं जहाँ पे आपका अच्छा पैकेज है और जहाँ पे करियर ग्रोथ काफ़ी अच्छी है, तो आपको डीएसए यानी कि प्रॉब्लम सॉल्विंग आनी चाहिए, जो कि जिसमें मेन पार्ट होता है डीएसए, डाटा स्ट्रक्चर और एल्गोरिथम। तो आपका 90% जो पोर्शन है, जो आपके 90% पोर्शन है वो यहाँ से कवर होने वाला है। तो आपको ये वाला कॉन्सेप्ट आना चाहिए, डीएसए, डाटा स्ट्रक्चर एंड एल्गोरिथम। तो हमारा भी फोकस सिर्फ डाटा स्ट्रक्चर और एल्गोरिथम पे ही मेनली रहेगा, 90% यहाँ से कवर होगा। उसके बाद आता है आपका प्रोजेक्ट। तो आप इसी डीएसए का यूज करके कोई अच्छा सा प्रोजेक्ट बना सकते हैं। तो प्रोजेक्ट के लिए मैं गाइड करूंगा, उसके अलावा आपको असाइन करूंगा प्रोजेक्ट। तो डीएसए को आपको प्रैक्टिस करनी होगी, रोज दो या तीन प्रॉब्लम सॉल्व करने की प्रैक्टिस करनी होगी, जिससे आपका डीएसए कवर होगा। और यहाँ पे प्रोजेक्ट के साथ साथ रिज्यूमे, आपको रिज्यूमे भी आपका एटलीस्ट ऐसा होना चाहिए कि सामने वाला देख के ये ना समझे कि आपको रिज्यूमे बनाना ही नहीं आता या अपना अपने आप को एक्सप्रेस करना नहीं आता। तो बेसिकली फर्स्ट इंप्रेशन आपका रिज्यूमे से पड़ता है। तो हम यहाँ पे आपको रिज्यूमे बिल्ड करना भी सिखाएंगे कि रिज्यूमे कैसे बनाना है। उसके बाद आपका आता है English एंड एप्टीट्यूड। तो English और एटीट्यूड में आपका क्या है कि English का मतलब है आपको इतनी English आनी चाहिए। आ, कुछ लोगों को लगता है कि सॉफ्टवेयर डेवलपर बनना है तो आपको English बहुत अच्छी आनी चाहिए या English में बहुत ही ज़्यादा फ्लुएंसी होनी चाहिए, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आपको एटलीस्ट इतनी English आनी चाहिए कि आप अपने थॉट्स को इंटरव्यूअर को एक्सप्रेस कर पाओ, जो भी आप बताना चाह रहे हो उसको आप इंग्लिश में बता पाओ। अगर आप फिर भी उसमें स्टक हो रहे हो और आप थोड़ी बहुत हिंदी भी यूज कर ले रहे हो, दैट इज़ फाइन, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि आपको काम करना है कंप्यूटर पे, आपको किसी से इंग्लिश में किसी को एक्सप्लेन नहीं करना, बट आपको इतनी इंग्लिश आनी चाहिए कि अगर आपको कभी कोई रिक्वायरमेंट आती है तो कोई आपको इंग्लिश में बोलता है या फिर आपको अपनी बात किसी को इंग्लिश में समझानी है तो उतनी आपको इंग्लिश आनी चाहिए। तो बेसिकली इंग्लिश आपको बेसिक आनी चाहिए। अगर आपको इंग्लिश में फ्लुएंसी है, अगर आप इंग्लिश काफ़ी अच्छी है तो ये आपके लिए प्लस पॉइंट है, लेकिन अगर आपकी इंग्लिश थोड़ी कमज़ोर है तो उससे हेजिटेट होने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि इंग्लिश आपका सिर्फ आपको सपोर्ट करनी, करना है, आपको इंग्लिश में अपने विचार को रखना है, उतनी इंग्लिश आनी चाहिए। तो अगर आपकी इंग्लिश कमज़ोर है तो आप ये मत सोचिए कि I T C S field में तो टोटल इंग्लिश में काम होता है, वहाँ कैसे काम करेंगे। आप, आपको सिर्फ इंग्लिश बोलना आना चाहिए, आप अपने थॉट्स को एक्सप्लेन कर पाएँ। वहाँ पे आप ग्रामर गलत है उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। तो यहाँ पे मेनली आपका जो मेन फोकस रहेगा यहाँ पे प्रॉब्लम सॉल्विंग, यानी कि DSA, data structure and algorithm. तो आपको ये जो कॉन्सेप्ट है वो काफ़ी अच्छे से पढ़ना है। तो हम यहाँ पे आपको बेसिकली जैसे मैंने आपको बताया प्लेसमेंट के लिए, प्लेसमेंट के लिए आपको ये चार चीज़ें होनी चाहिए। प्लेसमेंट में बेसिकली आपको एनी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, अगर आप ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग लेते हैं तो ये ज़्यादा बेटर है। ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग में कौन कौन सी आ जाएगी, आप, आप सी से सी प्लस प्लस हो सकता है, आपका जावा हो सकता है, आपका पी एच पी हो सकता है, आपका पाइथन हो सकता है, तो any programming language. But I will prefer that या तो आप सी प्लस प्लस से स्टार्ट करें या जावा से स्टार्ट करें। सी प्लस प्लस थोड़ी सी जावा से ईजी पड़ती है, लेकिन आपको अल्टीमेटली जावा ज़्यादा बेटर फीचर आपको प्रोवाइड करेगी। तो आप सी प्लस प्लस या जावा को पिकअप कर सकते हैं। अगर आप पाइथन यूज करते हैं तो पाइथन भी है, इसके अलावा पी एच पी, इतने सारे ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग है। सी को थोड़ा सा अवॉइड करें, सी भी आप यूज कर सकते हैं, सी जो बेसिक प्रोग्रामिंग है सी, सी का भी यूज कर सकते हैं। बट सी में क्या है, जब हम बड़े बड़े प्रोग्राम बनाएंगे तो हमें इसमें सी में सारी चीज़ें से डील करना पड़ेगा। ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड, ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग ज़्यादा बेटर है। तो आप अभी ये डिसाइड कर लें कि आपको सी प्लस प्लस में या जावा में जाना है या पाइथन में जाना है। और यकीन मानिए इससे आपकी जॉब पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। आप सी प्लस प्लस से तैयारी कर रहे हैं, जावा से कर रहे हैं, पाइथन से कर रहे हैं, तो उससे आपके जॉब के एक्चुअल वर्क में कोई फर्क नहीं पड़ेगा। आप मान लो सी प्लस प्लस से, से जा रहे हैं और बाद में जाके आप जावा पे काम कर रहे हैं, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। यहाँ पे सिर्फ आपको, क्योंकि आपको पता है कि आपको अपने लॉजिक को प्रोग्राम में कैसे कन्वर्ट करना है, तो अगर आपको सी प्लस प्लस में प्रोग्राम लिखना आता है तो 10 से 15 दिन में आप जावा में लिखना सीख जाओगे, तो ये कोई बड़ी बात नहीं है। तो आप यहाँ पे एक कोई प्रोग्रामिंग लैंग्वेज सेलेक्ट कर सकते हो, सी प्लस प्लस या जावा मेरे हिसाब से प्रेफर रहेगा। उसके बाद आता है डी एस ए, जो कि बैकबोन है किसी भी अच्छी सॉफ्टवेयर कंपनी में या किसी भी अच्छे सॉफ्टवेयर रोल के लिए।
डीएसए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। डीएसए के बिना अगर आप सोच रहे हैं तो आप बहुत अच्छी जॉब नहीं पा सकते। तो डीएसए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है यहाँ पे। तो यहाँ पर डीएसए में हम लोग डाटा स्ट्रक्चर और एल्गोरिथम को कवर अप करेंगे। उसके बाद आता है आपके पास एटलीस्ट एक प्रोजेक्ट होना चाहिए और आपके पास रिज्यूमे तो आपके पास होगा ही होगा, रिज्यूमे तो हम बनाना आपको यहाँ सिखाएंगे ही। उसके बाद आपको बेसिक इंग्लिश होनी चाहिए। तो यहाँ पे ये बेसिक रिक्वायरमेंट है जहाँ, जहाँ से आपकी प्लेसमेंट की प्रिपरेशन स्टार्ट होती है। तो आपको सबसे पहले एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज सेलेक्ट करनी है, उसके बाद सारी चीज़ें हम लोग कवर करेंगे इस सीरीज में। तो आपको बस इस सीरीज को फॉलो करना है। इसके अलावा अगर आप, अ, मेंबरशिप को ज्वाइन कर पाते हैं तो आप, अ, चैनल की मेंबरशिप को ज्वाइन कर सकते हैं, अदरवाइज ज्वाइन करने की नहीं भी करना है तो कोई इशू नहीं है। आप यहाँ पे, मैं यहाँ पे आपको सारा का सारा कंटेंट बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कराऊंगा। अ, तो आपको बस इस प्लेलिस्ट के साथ, इस सीरीज के साथ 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 चलना है और आपके पाँच से छः महीने के अंदर आप अपनी ड्रीम कंपनी में जॉब कर रहे होंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, जहां पे हम लोग स्टार्ट करेंगे बेसिक प्रोग्रामिंग स्ट्रक्चर से। उसके बाद हम लोग धीरे-धीरे डीएसए पे आएंगे और उसके बाद प्रोजेक्ट रिज्यूमे पे बात करेंगे। इंग्लिश आप अपनी इंप्रूव कर सकते हैं अपने आप, या फिर ज़रूरत पड़ेगी तो कम्युनिकेशन क्लासेस भी हम लोग स्टार्ट कर लेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। अगर आपने वीडियो को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक नहीं किया तो उसको लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए, और कोई सुझाव है तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। इस प्लेसमेंट सीरीज में मैं कोशिश करूंगा, अगर आप, अ, मान लीजिए यहाँ पे आपको 95% जॉब मिल, अ, मिल जाए, जैसे अगर आप 100 लोग इस सीरीज को, अ, देख रहे हैं तो 5 महीने के अंत में एटलीस्ट 95 लोग जो हैं वो प्लेसमेंट आसानी से पा लें। तो ये मेरा टारगेट रहेगा। और प्लेसमेंट भी अच्छी प्लेसमेंट, ऐसा नहीं है कि बस जॉब कर रहे हैं, अच्छी खासी प्लेसमेंट के लिए। और ये सारा कंटेंट हिंदी प्लस इंग्लिश, क्योंकि थोड़ी बहुत इंग्लिश जरूरी है तो हिंदी प्लस इंग्लिश में चलेगा। मोस्ट ऑफ द, अ, जो थिंग्स होंगी वो हिंदी में एक्सप्लेन की जाएंगी, बट जहाँ पे अंग्रेजी वर्ड की ज़रूरत होगी वहाँ पे अंग्रेजी वर्ड ही यूज होगा। तो आपको, अ, चूंकि इंग्लिश में बहुत सारा कंटेंट है बट हिंदी में बहुत ही कम कंटेंट है, जिस वजह से जो जिनकी इंग्लिश कमज़ोर है वो पीछे रह जाते हैं। तो इसलिए मैंने पर्टिकुलर कोर्स हिंदी मीडियम के लिए ही बनाया जिनकी इंग्लिश उतनी अच्छी नहीं है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। Thank you for watching.